Hello everyone, welcome to our YouTube channel. इस वीडियो में हम classification test के बारे में पढ़ेंगे जो नॉन वर्बल reasoning का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है, राइट। तो ये पार्ट सोलवा है। अगर आपने इससे पहले के पार्ट नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में देखिए, यहाँ पे थोड़ा मिसप्रिंटिंग हुई हुई है, ठीक है ना, थोड़ा सा मिस्टेक है क्वेश्चन में। ये इस तरह से है फिगर, राइट। तो अब ऑप्शन ए में देखिए, बी में देखिए और सी में दो एरो क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं, राइट। ए में भी ऐसा ही है, बी में भी और सी में भी, ठीक है। लेकिन डी में क्या है, बोथ आर पैरेलल, दोनों के दोनों क्या है, समानांतर है, कट नहीं कर रहे। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑप्शन ए में एरो देखिए क्लॉकवाइज है, बी में देखिए क्लॉकवाइज है और सी में भी क्लॉकवाइज है, जबकि डी में क्या है, घड़ी के विपरीत है तो एंटी क्लॉकवाइज। तो ऑप्शन जो डी है वो हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चारों ऑप्शन में सर्कल है, सर्कल के अंदर एरो है। तो पहले ए ऑप्शन में क्लॉकवाइज रोटेट हो रहा है सर्कल, सॉरी एरो, और बी में क्या है, जो एरो है वो क्लॉकवाइज है, सी में क्या है क्लॉकवाइज, और डी में क्या है एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है ना। इससे पहले जो क्वेश्चन किया था उसके जैसा ही था, जस्ट सर्कल और ऐड कर दिया। तो ऑप्शन जो डी है वो हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ई के बगल में एक दिया गया है जबकि ई का अल्फ़ाबेट नंबर पाँच होता है, ठीक है। जे के बगल में दो दिया गया है जबकि जे का अल्फ़ाबेट नंबर दस होता है, ठीक है। ओ का अल्फ़ाबेट नंबर पंद्रह होता है तो यहाँ पे तीन दिया गया है, और टी का अल्फ़ाबेट नंबर बीस होता है लेकिन यहाँ पे पच्चीस दिया गया है। देखिए तो ई का अल्फ़ाबेट नंबर कितना है, एक, यानी पाँच का मल्टीपल दिया गया है, यानी ई का अल्फ़ाबेट नंबर पाँच कैसे आया, पाँच गुना एक किसके बराबर आ गया, पाँच। जे के बगल में दो का मतलब क्या है, पाँच गुना दो, यानी पाँच गुना दो किसके इक्वल होता है, दस के। सी ऑप्शन में ओ के साइड में तीन की, कितने क्यों दिया गया है, पाँच गुना तीन यानी पंद्रह। लेकिन डी ऑप्शन में देखिए टी का अल्फ़ाबेट नंबर होता है बीस, तो इसलिए पाँच गुना चार होना चाहिए था, लेकिन है टी के बगल में पाँच, ठीक है ना। तो इसलिए ऑप्शन जो डी है वो हमारा सही आंसर है, क्योंकि ये बाकी के तीन ऑप्शन से अलग है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए चार ऑप्शन में ही सर्कल दिया गया है, सभी में एक एक लाइन है, तो इसके बेसिस पे तो हम क्लासिफिकेशन नहीं कर सकते क्योंकि ये सब में कॉमन है, राइट। बात करते हैं डॉट की। ये जो दो डॉट हैं ये क्या है, लाइन जो बीच में जो लाइन है उनके दोनों साइड पर है, ठीक है, और दोनों साइड पे है, एंड पे है, ठीक है ना। अगर एक ऊपर है, एक एंड के ऊपर है तो दूसरे लाइन के दूसरे एंड के नीचे है, ठीक है ना। बी में देखिए ये लाइन है, इसके एक एंड पे ऊपर डॉट है, सेम लाइन के दूसरे एंड पे नीचे डॉट है, मतलब दोनों साइड में है, बी में भी, ए, ए में भी और डी ऑप्शन में भी। जबकि सी में ऐसा नहीं है। सी में क्या है, दोनों डॉट अलग अलग एंड पे तो है लेकिन एक ही साइड पे है, तो ऑप्शन सी जो है वो हमारा सही आंसर है। जो क्लासिफिकेशन या odd one out क्वेश्चन का जो लेवल होता है वो ग्रुप डी का पेपर हो, चाहे जेई का पेपर हो रेलवे में, या फिर एसआई या कांस्टेबल या फिर ntpc का एग्ज़ाम हो, सब में सेम रहता है, ठीक है। ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं पूछता यहाँ से। तो ऑप्शन ए में देखिए एन जो है वो कितनी लाइनों से मिलके बना है, एक दो तीन। ई कितनी लाइनों से मिलके बना है, एक दो तीन चार। और सी ऑप्शन में देखिए ए तीन लाइन से मिलके बना हुआ है, डी, डी में जेड कितनी लाइन से मिलके बना हुआ, तीन लाइन से। तो आप देख सकते हो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर है क्योंकि वो चार लाइन से मिलके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ऑप्शन ए में क्या है एम, बी में क्या है एन, सी में क्या है ओ। ये तीनों ही क्या है, अल्फ़ाबेट हैं। अल्फ़ाबेट 26 होते हैं, उनमें ये एम एन ओ आता है, लेकिन जो डी ऑप्शन में जो सिंबल दिया गया है वो अल्फ़ाबेट नहीं है, तो ऑप्शन डी जो है वो हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार ऑप्शन में <clears throat> सर्कल दिए गए हैं, ठीक है। अब एक एरो का जो टेल है, मतलब ये एरो मैंने बनाया, इसका जो टेल पीछे वाला हिस्सा है, ये वाला जो मैं सर्कल से मार्क कर रहा हूँ, ठीक है, इसको टेल बोलते हैं, ठीक है। तो चारों ऑप्शन में ये जो टेल है एरो की वो किसके ऊपर है, सर्कल के सेंटर में है। ए में भी है, बी में भी, सी में भी, लेकिन डी में ऐसा नहीं है। डी में क्या है, जो एरो है उसका हेड जो है वो सर्कल के सेंटर में है, ठीक है ना। या फिर ये कह लीजिए एरो क्या है, सेंटर से बाहर की ओर निकल रहा है ए, बी और सी ऑप्शन में, जबकि डी ऑप्शन में एरो जो है सेंटर की ओर मूव कर रहा है। तो option D is the right answer. Next question है, ऑप्शन ए में देखिए ई के बगल में छः दिया हुआ है, जबकि ई का अल्फ़ाबेट नंबर पाँच होता है। ओ के साइड में पंद्रह दिया गया है, इसका मतलब अल्फ़ाबेट नंबर सही है। टी का बीस दिया गया है, अल्फ़ाबेट नंबर ट्वेंटी ही होता है, तो वो सही ऑप्शन है, मेरा मतलब सही आंसर है।
वाई के बगल में 25 दिया गया है तो 25 भी सही है, ठीक है ना। तो ऑप्शन ए में देखिए जो ई के बगल में 6 दिया गया है वो गलत है, राइट। तो option A is the right answer. Next question है, ऑप्शन ए में देखिए, बी में देखिए, सी में, इन तीनों में क्या है, बाहर सर्कल है और अंदर कोई ना कोई दूसरी आकृति है जो स्ट्रेट लाइन से मिलके बनी है, राइट। स्क्वायर है, हेक्सागन है और ट्रायंगल है। जबकि डी ऑप्शन में देखिए अंदर एक सर्कल है और स्ट्रेट लाइन वाली आकृति बाहर है, तो उल्टा हो गया, तो option D is the right answer. Thank you.